नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy के एजुकेशन सेंटर के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि Atomy 11 नवंबर को लॉन्च हो चुकी है। तो जब भी आप ऑनलाइन प्रोडक्ट बाई करते हो, यहाँ पे ऑनलाइन प्रोडक्ट की शॉपिंग करते हो, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एजुकेशन सेंटर सेलेक्ट करना होगा, ताकि आप जो भी प्रोडक्ट परचेज करें उसके बदले में जो पॉइंट वैल्यू आपको आपकी आईडी पे मिलता है, एजुकेशन सेंटर सेलेक्ट करने के बाद वो point value education centre leaders आपका पॉइंट वैल्यू एजुकेशन सेंटर के सिक्स परसेंट में इंक्लूड होता है और उसको उससे कमीशन मिलता है आपके टीम के सेंटर को। ओके, तो जो भी यहाँ पे हम शॉपिंग करते हैं, सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि आप एजुकेशन सेंटर सेलेक्ट कीजिए। और एजुकेशन सेंटर सेलेक्ट करने के लिए मेरे डाउनलाइन का ये एक वीडियो बनाया है मैंने। और सबसे पहले आपको लॉगिन करना है अपनी आईडी में, और Atomy की वेबसाइट Atomy dot com slash I N ये है। और जैसे ही आप लॉगिन करते हैं वेबसाइट के अंदर, एडिट माई अकाउंट पे क्लिक करोगे। ओके, फर्स्ट जैसा कि ये एक नंबर स्टेप है, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो सबसे पहले जिन लोगों ने केवाईसी कंप्लीट की है वो ही लोग यहाँ पे ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। अगर आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आप यहाँ पे ऑनलाइन शॉपिंग नहीं कर पाएंगे। ओके, तो सबसे पहले कोशिश कीजिए कि केवाईसी कंप्लीट हो जाए आपकी आईडी की। ओके, तो फर्स्ट स्टेप पे एडिट माई अकाउंट पे क्लिक करना है। सेकंड स्टेप में आपकी सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे इस प्रकार से आएंगी, ठीक है, जो भी आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। और थर्ड जो number first name, date of birth, उसके बाद एजुकेशन सेंटर। तो Atomy इंडिया के राइट में जो ब्लू सर्कल देख रहे हैं आप, Atomy इंडिया के राइट में एडिट है। ओके, इस एडिट के ऊपर आपको क्लिक करना है सेकंड स्टेप के अंदर। तो जैसे आप एडिट के अंदर क्लिक करेंगे तो आपका थर्ड स्टेप क्या होगा, देखिए ये आपका थर्ड स्टेप होगा। यहाँ पे इस प्रकार से आपकी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। जैसे आप एडिट पे क्लिक करोगे ऊपर आपका नाम आएगा और करंट सेंटर Atomy इंडिया लिख करके आएगा। न्यू सेंटर के लिए सर्च करना है। और इस थर्ड स्टेप से जाने से पहले आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो मेंबर आईडी, नेम और पैन कार्ड। तो थर्ड स्टेप पे आपको पैन कार्ड यहाँ पे डालना है। ओके, सबसे पहले पैन कार्ड डाल करके राइट साइड पे कंफर्म करना है। ओके, एडिट माई अकाउंट पे जैसे क्लिक करोगे तो ये स्क्रीन आपके सामने आएगी और यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और राइट साइड पे कंफर्म करना है। PAN card number capital letter में डालना है, दैट टेन डिजिट का, ठीक है। और इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है आपका वो ये रहेगा। ओके, इसमें न्यू सेंटर, अब आपको सेलेक्ट करना है सेंटर। अगर आपकी टीम के पास सेंटर है तो ठीक है, नहीं है तो आप कोई भी सेंटर सेलेक्ट कर सकते हो ऑल ओवर इंडिया का, राइट। और जैसे कि Team Warrior के सेंटर, तो हमने यहाँ पे Team Warrior टाइप करेंगे न्यू सेंटर में। और Team Warrior के चार सेंटर ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं और जिसमें से जो कुछ सेंटर्स है वो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहे हैं, कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से वो आज रिफ्लेक्ट करने लग जाएंगे। ओके, सो न्यू सेंटर बीच में टाइप करिए Team Warrior. अगर आप Team Warrior के सेंटर के साथ जुड़ना चाहते हो, डेफिनेटली आपको हमारे Team Warrior एजुकेशन सेंटर से पूरा सपोर्ट मिलेगा ऑल ओवर इंडिया की टीम को टोटली। ओके, ये जैसे मैंने Team Warrior सेंटर यहाँ पे टाइप किया, राइट साइड में सर्च किया, ये फोर्थ स्टेप है। ओके, फोर्थ स्टेप सर्च पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो फिफ्थ स्टेप में इस प्रकार से सेंटर्स आ जाएंगे, team warrior Sikar team warrior, Rudrapur team warrior centre. Okay, बाकी के जो दो सेंटर्स हैं वो अपलोड हो चुके हैं और मॉर्निंग में भी दिखाया था, तो वो कुछ टेक्निकल इशू की वजह से अभी दिखाई नहीं दे रहा है, राइट। तो वो यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो इसमें से कोई भी सेंटर आप सेलेक्ट कीजिए और राइट साइड में चेंज रिक्वेस्ट कर रहे हो तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ओके, किसी भी सेंटर के ऊपर आप क्लिक कीजिए और फिर राइट साइड में डाउन बटन में कंफर्म करना है आपको। जैसे आपने Team Warrior टाइप किया, आप सेंटर सेलेक्ट कीजिए। ओके, राइट साइड में चेंज रिक्वेस्ट है, इस पे क्लिक करना है आपको और फिर कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे कंफर्म पे क्लिक करोगे तो जो नेक्स्ट स्टेप है आपका वो सिक्स इस प्रकार से दिखाई देगा, राइट। तो यहाँ पे आपका सेंटर सेलेक्ट हो जाएगा। ओके, और फिर आपको लॉगिन करना है, एक बार चेक और करना है एडिट माय अकाउंट पे जा करके कि आपका सेंटर सेलेक्ट हो गया है कि नहीं। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है दोस्तों। Okay, first step edit my account, second step education centre Atomy India के राइट में एडिट लिखा हुआ है, और उसके बाद का जो स्टेप्स है वो ये रहेगा। ओके, आपको पैन कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद पैन कार्ड नंबर डालने के बाद इस तरीके से आपको न्यू सेंटर करके ऑप्शन आएगा, उसमें सर्च में क्लिक करना है, टाइप करना है सेंटर का नाम और राइट साइड पे कंफर्म करना है। और नेक्स्ट आप राइट साइड पे कंफर्म करोगे, आपने सेंटर का नाम डाला और उस प्रकार से ये स्क्रीन आ जाएगी यहाँ पे आपकी, और राइट साइड में चेंज रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है, कंफर्म पे करना है और फाइनल आपका जो सेंटर है यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, राइट। यहाँ पे आपका सेंटर अपलोड हो जाएगा। और आशा करता हूँ कि वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी टीम के अंदर, ताकि आपकी पूरी टीम सही तरीके से एजुकेशन सेंटर सिलेक्शन कर पाए और एजुकेशन सेंटर लीडर को सिक्स परसेंट पी वी का कंट्रीब्यूशन हो पाए आपकी टीम की तरफ से। Thank you very much दोस्तों।